नमस्कार प्रिय दर्शकों, हाजिर हूँ मैं आज एक और अद्भुत विषय पर चर्चा करने के लिए। खोलिए अपनी जन्म कुंडली और देखिए केतु किस भाव में है। विषय है आज का केतु से नवम भाव में पड़ने वाले ग्रह और साथ ही साथ भाव। हालाँकि यहां सभी भावों की चर्चा नहीं है, कुछ विशेष भाव हैं और कुछ विशेष ग्रह हैं जिनकी चर्चा लेकर के मैं आपके सम्मुख उपस्थित हुआ हूं। प्रिय दर्शकों, जन्म कुंडली में केतु को मोक्ष का कारक ग्रह कहा गया है और साथ ही साथ यह भी युक्ति, उक्ति आपने सुनी होगी, कुजवत केतु। अब सवाल उठता है कि मंगल तो कोई मोक्ष का कारक ग्रह नहीं है। हालाँकि मैंने एक वीडियो में आपको बताया था कि जिनकी जन्म कुंडली में मंगल कमजोर हो उन्हें मोक्ष का मार्ग भी नहीं मिल पाएगा, क्योंकि मोक्ष भी बड़े पुरुषार्थ का विषय है। प्रिय दर्शकों, आज हमारी चर्चा कुंडली में केतु के संबंध में है। केतु से नवम भाव में यदि आपको सूर्य दिखाई पड़े तो ये बड़ा ही अद्भुत है। एक और बात यहां पर मैं आपको बताना चाहता हूं कि वैसे तो कुजवत केतु है, परंतु केतु के प्रभाव को अगर आप देखें तो केतु मीन राशि के स्वामी माने गए हैं और कहीं ना कहीं केतु का मूल स्वभाव देवगुरु बृहस्पति के समान है। एक नंबर दो, प्रिय दर्शकों, जैसे देवगुरु बृहस्पति से नवम भाव में बैठा ग्रह कहीं ना कहीं आपके भाग्य में सहयोगी होता है यदि वो शुभ ग्रह हो तो, वैसे ही केतु से नवम का ग्रह भी आपके आध्यात्मिक क्षेत्र में, आध्यात्म के क्षेत्र में बहुत सहयोगी होता है, क्योंकि जैसा मैंने कहा केतु को मोक्ष का कारक कहा गया है। अब देखा जाए तो सूर्य यदि केतु से नवम में हो तो सूर्य जगत की आत्मा है। आप कह सकते हैं ऐसे लोगों को आत्म तत्व को जानने की प्रबल उत्कंठा इच्छा उनके मन में स्वयं से जागृत होती है। प्रिय दर्शकों, यहां एक पॉइंट और क्लियर करना चाहता हूं ताकि आपको भ्रम न हो। क्या देखिए, ये एक सिद्धांत है, पहला पॉइंट। जन्म कुंडली में बहुत सी चीजों का, अब जैसे कल ही मैंने आपको व्यक्तित्व की चर्चा करके बताई थी कि व्यक्ति के व्यक्तित्व का निर्माण कैसे होता है। अब मान लिया जाए कि किसी व्यक्ति के व्यक्तित्व का निर्माण राहु से हुआ है और मैं उसकी कुंडली में केतु से सूर्य को नवम में देख करके यह बात कहता हूं कि आप तो आत्म तत्व को जानने के लिए बड़े लालायित रहेंगे, तो वो कहेगा कि shastri जी आप झूठ बोल रहे हैं। ये बात जानना जरूरी है कि मैं जो सिद्धांत बता रहा हूं वो बिल्कुल झूठ नहीं है, वो तो सत्य है, परंतु परिस्थितियां बदल जाती हैं। अब ये निर्भर करता है आपकी कुंडली में स्थिति कैसी है, लग्न की स्थिति कैसी है। अब यही अगर आपके लग्न नक्षत्र के स्वामी देवगुरु हैं, लग्न पर शुभ ग्रह की दृष्टि, गुरु की दृष्टि है, तब मैं ये जो बात कह रहा हूं संभव हो सकता है आप अगर इस कार्यक्रम को देख रहे हो तो 120% ये स्वीकार करेंगे कि हाँ मैं तो ऐसा ही सोचता हूं, मैं हमेशा अपने आप को जानने का प्रयत्न करता हूं। ये आप अभी कह रहे होंगे। प्रिय दर्शकों, जन्म कुंडली में केतु से नवम में यदि चंद्रमा है, तब यहां ध्यान रखिए कि चंद्रमा शुक्ल पक्ष के हों। अगर ये चंद्रमा शुक्ल पक्ष के हैं तो ऐसे जातक का मन ध्यान इत्यादि में बहुत लगेगा। वो ध्यान को जानने का क्या है, ध्यान, ध्यान करने से क्या लाभ होता है, इसके पीछे वो लगा रहेगा। लेकिन ये तय जानिए कि उसके लिए पहले चंद्रमा शुक्ल पक्ष के होने चाहिए। प्रिय दर्शकों, केतु से नवम में गुरु को महाभाग्य प्रदाता माना गया है, बहुत अच्छा माना गया है, ये भाग्यदायक है। और बुध को भी अत्यंत श्रेष्ठ माना गया है, क्योंकि बुध यज्ञो वै विष्णु रूप, यज्ञ को विष्णु और बुध को विष्णु का स्वरूप माना गया है, यज्ञ कहा गया है। फलतः केतु से नवम में गुरु और बुध का होना जातक को धर्म के मर्म को समझने वाला, अर्थात यूं समझ लीजिए कि धर्म के मर्म का ज्ञाता बना देता है। ऐसा जातक धर्म के मार्ग पर चलते हुए अपने जीवन को व्यतीत करता है। प्रिय दर्शकों, एक कमाल की बात है कि केतु से नवम में यदि शनि हो तो यह भी बहुत अच्छा है, ये बहुत ही अच्छा है। केतु से नवम में शनि जातक को ध्यान की ओर प्रेरित करते हैं। ऐसा जातक अगर कुंडली में और ग्रह स्थितियां अच्छी हों तो धर्म के मार्ग पर चलता भी है और दूसरों को सदुपदेश देता है। अब ये एक पॉइंट बहुत ध्यान से सुनिएगा। सदुपदेश का कोई अर्थ ये अगर निकाल ले कि आप कल को कथावाचक ही हो जाएंगे और कथावाचक ही सदुपदेश देते हैं तो ये गलत है। कोई मोटिवेशनल स्पीकर हो जाएंगे यूट्यूब पर और आप सबको मोटिवेट कर, ऐसा भी गलत है। यहां एक ही बात आपको समझना है कि सदुपदेश का अर्थ यह है कि आप किसी को गलत राह पर चलने की सलाह नहीं देते। सपोज कीजिए, कई बार मैंने देखा है कि लोग अपने बच्चे को अगर वो पढ़ नहीं रहा है तो उसको डांटेंगे, पढ़ाई पर ध्यान दो, ये करो, पर दूसरे का बच्चा है तो खेल भी रहा है, गलती भी कर रहा है, उसको नजरअंदाज करेंगे। अब राह चलते किसी बच्चे से हमको क्या लेना देना, लेकिन आप जानते हैं कि वो आपका पड़ोसी का बच्चा है, आपका, आपके भाई का बेटा है या किसी का, आप उसको नहीं डांटेंगे। कहने का तात्पर्य यहां सदुपदेश का अर्थ हर किसी के लिए लागू मत कर लीजिए कि कथा मंच बना करके कथाएं राम कथाएं शुरू कर देंगे। ये सदुपदेश नहीं, ये राम कथा है। सदुपदेश का अर्थ है कि वो चाहे शत्रु भी हो, मित्र भी हो, किसी के लिए अगर बुरा हो करते देख रहा है, गलत करते देख रहा है, ऐसा लग रहा है कि हाँ ये व्यक्ति भटक सकता है, तो उसको सही मार्ग पर जाने की सलाह देगा। ऐसा ही होगा। आप अभी के अभी आज मान लीजिए शनिदेव के चलते, शनिदेव का केतु से नवम संबंध हो तो हो, ऐसा होता है। प्रिय दर्शकों, केतु से तीन भाव, कौन कौन? तीन भाव नहीं, तीन राशि। अगर केतु जहां बैठे वहां से नौ राशि, नौ भाव आगे गिनने पर जो भाव आ रहा है उसमें कर्क, वृश्चिक या मीन राशि हो। फिर से बता रहा हूं कि केतु जहां बैठे हैं आपकी कुंडली में, वहां से नौ घर आपने आगे गिना और नौ घर आगे गिनने पर कर्क, वृश्चिक या मीन राशि आपको मिल रही है, तो यह भी बहुत अच्छा माना गया है। ऐसा जातक भी साधना में लगा रहने वाला या साधना की ओर अग्रसर दिखाई पड़ता है। ये तो आपने केतु से नवम की स्थिति समझ ली। अब एक और बात आपको बता दूं कि केतु से नवम में सूर्य, बुध या गुरु में से कोई भी एक ग्रह आपको दिखाई पड़ता है तो यह भी अपने आप में बहुत अद्भुत है। अभी तो मैंने सूर्य, बुध और गुरु की चर्चा करके आपको बता दी कि क्या-क्या उसका फल मिलता है। प्रिय दर्शकों, ज्योतिष शास्त्र के मर्मज्ञ कहते हैं कि केतु से नवम में सूर्य, बुध या गुरु में से कोई ग्रह हो तो ऐसे जातक को घटने वाली घटनाओं का पूर्वाभास होता है। यानी जब भी कोई ऐसी घटना घटने वाली हो जो आकस्मिक हो तो उसका पूर्वाभास आपको होने लगेगा। अच्छा, एक और बात, अब सवाल उठता है कि ये पूर्वाभास कैसे? तो मन में उत्पन्न होने वाले विचार से, अंग के स्फुरण से, स्वप्न के माध्यम से ये आपको पता चल जाएगा। अब और सुनिए, अब कई लोग ऐसे होंगे जो जो कहेंगे कि केतु से आपने मंगल और शुक्र को छोड़ क्यों दिया। प्रिय दर्शकों, केतु से नवम में मंगल को जातक को किसी साधना से जोड़कर नहीं देखा गया है। हां, ऐसे जातक के बारे में मैं कह सकता हूं कि कहीं ना कहीं ऐसा जातक चीजों को जानने, तर्क और वितर्क या कुतर्क आप शब्द रख लीजिए इसके लिए, की तरफ ज्यादा अग्रसर होता है। और सबसे बड़ी समस्या क्या है कि धर्म के मार्ग में कुतर्क को बहुत स्थान प्राप्त नहीं है। ज्ञान के क्षेत्र में तर्क कुतर्क को स्थान प्राप्त हो सकता है, है भी। ज्ञान मार्ग में ये सब संभव है, पर ध्यान मार्ग में या फिर आप अगर गुरु द्वारा बताए मार्ग पर चल रहे हों तो वहां तर्क वितर्क और कुतर्क को बहुत स्थान प्राप्त नहीं है। फलतः मैंने मंगल की चर्चा नहीं की। केतु से नवम में शुक्र, अब यहां गौर करिएगा तो शुक्र और देवगुरु बृहस्पति दोनों के दोनों गुरु हैं, लेकिन गुरु धर्म और आध्यात्म के मार्ग का पथ प्रदर्शक है और इसी दिशा में ले जाना चाहता है, पर कहीं ना कहीं शुक्र का ऐसा कोई स्वभाव नहीं है। फलतः शुक्र के बारे में भी शास्त्रकार ऐसी कोई चर्चा नहीं करते हैं कि केतु से नवम में शुक्र हो तो कोई विशेष वो लाभ दे। अब वो सामान्यतः अपने बल के हिसाब से आपको आपके भौतिक सुख में ही सहयोगी होंगे और भौतिक सुख में वृद्धि करने में सहयोगी होंगे, तो ये दिखाई आपको पड़ेगा। यहां ये बात सदैव ध्यान रखिएगा। मैं फिर अब अंत में इस बात को समाप्त, इस वीडियो को समाप्त करने से पहले बताना चाहता हूं, मैंने जितनी भी बातें कही हैं उसमें एक प्रतिशत काटा नहीं जा सकता। केतु के साथ जो मैंने संबंध गिनाए हैं वो जस्ट गुरुवत है, तो गुरुवत होने के चलते मैंने जितनी भी बातें कही हैं जस्ट आप ऐसे समझ लीजिए कि मैं गुरु को के लिए कह रहा हूं। परंतु इसमें कुछ चीजें आपको तब समझ में नहीं आएंगी, जैसा मैंने प्रारंभ में बताया, लग्न पर लग्न का संबंध अगर ऐसा बना हुआ है, नक्षत्र आपने नवमांश में देखा कि उसके जो स्वामी हैं वो पीड़ित स्थिति में है, तब एक। दूसरा, लग्न पर बहुत पापग्रह की दृष्टि, आपकी कुंडली में शुक्र बहुत बलवान और ऐसे बलवान शुक्र पर शनि राहु इत्यादि की दृष्टि पड़ रही है, तो ये जातक को भोग में प्रवृत्त होने के लिए बाध्य कर देता है। फलतः वहां भी आपको मेरा यह सिद्धांत खुद पर लागू होते या सही घटित होते प्रतीत नहीं होगा। लेकिन जिनकी कुंडली में इतना भी ऐसा संबंध है कि लग्न पर या चंद्र राशि पर गुरु का संबंध बन रहा है, तो विश्वास मानिए जो भी मैंने सिद्धांत बताए हैं वो शत प्रतिशत सही घटित होगा। तो आशा करता हूं आज का ये विषय आप भली भांति समझ लिए होंगे। आज के लिए बस इतना ही, इजाजत दीजिए, पुनः मुलाकात होगी, तब तक के लिए नमस्कार।